अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ Ashir Rehman। हमने एक किताब शुरू की है जिसका नाम है आस, जिसकी मुसन्निफ़ हैं Asma Tariq साहिबा। हमारा गुज़िश्ता चैप्टर था महबूब कदमों में। चलिए अपना आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है उम्मीद बहार रख। कॉलेज में हमारे एक प्रोफेसर थे जो पढ़ाते तो केमिस्ट्री थे, मगर उर्दू और सोशल साइंस के प्रोफेसर्स की तरह, और हम हमेशा उनके लेक्चर में रिलैक्स रहते। उनकी एक आदत थी, वो हर लेक्चर से पहले पाँच से सात मिनट का एक वाक़या या कहानी सुनाते थे, जो कभी कुरान से होता तो कभी सीरत से, कभी तारीख से तो कभी लिटरेचर से, कभी लिटरेचर से। मगर एक बात इस कहानी और वाक़या की कॉमन थी, वो ये कि इसमें कोई ना कोई सबक ज़रूर होता और वही हमें ढूंढना होता। वो कहानी सुनाकर खामोश हो जाते और फिर दो मिनट देते कि सोचें आपने इससे क्या सबक सीखा। यूं हर रोज़ वो हमें कोई ना कोई बात सिखा जाते। वो दस मिनट हमारे बेहतरीन मिनट होते। हम तालिब इल्म तजस्सुस से तो भरपूर होते हैं, हमें सीधी सादी चीज़ें रास नहीं आती। एक दिन प्रोफेसर साहब से हिम्मत करके पूछा ही, पूछ ही डाला कि आपने ऐसा निराला तरीका किससे सीखा? तो बहुत इस्तफसार पर एक दिन इन्होंने अपनी कहानी सुना ही डाली, जो शायद कभी नहीं भूल सकती। आज यूनिवर्सिटी में उन्हें देखा तो दिल में आया क्योंकि ये कालिम उन्हें एक लेक्चर पर लिखा जाए। वो अपनी कहानी यूं सुनाते हैं, कहने लगे, किताबों और लफ्ज़ों से लगाव मुझे बचपन से ही था, मगर तब इन लफ्ज़ों पर ईमान था और शायद अल्लाह ने मुआद भी इर्द गिर्द आला ही मुहैया किया था, जिसमें सच्चाई और अच्छाई के ही किस्से होते। सो बचपन से ही असर गालिब रहा। और दूसरा उस्ताज़ा और वालिद का दस्त शफ़क़त भी था, जिसने सीखने का शौक़ अता किया। मुझे याद है बचपन में जब कोई नई कहानी पढ़ने को मिलती तो इस कदर खुशी होती कि गोया कोई ख़जाना हाथ लग गया हो। फिर इसमें दिए गए सबक को भी बनाया और सिखाया जाता था। इस्लामियात में सीरत नबी का जो एक पूरा चैप्टर होता है, हमारे टीचर उसे इस तरह पढ़ाते थे कि वो हमारे दिमागों के साथ साथ दिलों पर भी उतर उतर करता था। फरमान इलाही है जिसका मफहूम है कि तुम्हारे नबी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। हमें ये पढ़ाया नहीं गया बल्कि सिखाया गया, और फिर जिस तरह दिलचस्प वाक़यात के साथ बताया जाता था वही आपके अंदर सीखने की तलब पैदा करता था।
सच्चाई का मामला है तो हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी का किस्सा बयान कर दिया जो आपके मुतहरिक कर देता है। मुझे याद है बचपन में एक बहुत अच्छी आदत थी कि जब भी कोई मामला दरपेश होता तो ये बात जहन में गूंजती कि तुम्हारे नबी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। और जहन फ़ौरन इन वाक़यात की रोशनी पर सोचना शुरू कर देता कि अब इस मामले को कैसे सुलझाया जाए। मगर जूं जूं बड़े होते गए, ज़माने से भी सामना होता गया। अब दिमाग और चीज़ों को भी अपने अंदर जज़ब कर रहा था और आगे बढ़ने की जुस्तजू में इस कदर फंसे कि निकलना फिर नामुमकिन ही हो गया। तो ये आदत क्या सब कुछ ही तकरीबन कहीं छूट गया। मगर बेटा इस सब के बावजूद एक बात तय है, वो ये कि इंसान अपने असल से दूर हो सकता है मगर मुकम्मल तौर पर कट नहीं सकता। इसके अंदर कहीं सच्चाई और अच्छाई की जंग जारी रहती है और इंसान चाहे जितना उसे दबाए वो सामने आकर ही रहती है। और यही मेरे साथ हुआ, जैसा कि ज़माने के रंगों में रंग तो गए, अच्छाई और सच्चाई का सब सबक भी भूल गए। बुरे दोस्त और बुरे मशागिल अब ज़िंदगी का हिस्सा थे, मगर अखलाकियात का सबक अभी अंदर बाकी था शायद। इसका अंदाज़ा उस दिन हुआ जब यूनिवर्सिटी से जल्दी में निकला। दरअसल दोस्तों ने मेरे एक दोस्त के घर मेरी सालगिरह की तकरीब रखी थी। मैं हवाई घोड़े पर सवार था कि अचानक मेरी बाइक से एक बूढ़ी औरत का एक्सीडेंट हो गया, जो शायद सही से देख नहीं सकती थी। औरत फुटपाथ पर गिरी पड़ी थी और मैं भागने की कोशिश में। अचानक पता नहीं क्या हुआ कि मैं वापस मुड़ा और उन माँ जी को उठाकर अस्पताल ले गया। उनका इलाज करवाया और फिर उन्हें घर में छोड़ कर आया और वो माँ जी मुझे दुआएँ देती और उस मोटरसाइकिल वाले को बददुआएँ। शायद उन्होंने पहुँचाया, शायद उन्होंने पहचाना नहीं था कि वो मैं ही था। अब ये सब मेरे दिल के अफसुर्दा करने के लिए काफ़ी था। दोस्तों को जब पता चला तो वो लान तान करने लगे कि इतना फरिश्ता बन, बनने की क्या ज़रूरत थी, तुम्हारे लिए पार्टी रखी और तुम ना शुक्रे आए ही नहीं। मगर इस सब के साथ एक अहम बात हुई और वो ये कि मुझे समझ आ गई कि मेरे अंदर अच्छाई भी मरी नहीं है और वो सब सबक जिन्हें मैंने बचपन में सीखा था वो अभी भी मुझे याद है कुछ हद तक।
बस वो दिन और आज का दिन मैंने उन्हें भूलने भी नहीं दिया। उस दिन से मैंने फिर से सीखना शुरू कर दिया। अच्छी किताबें पढ़ना शुरू कर दी और ज़िंदगी का मकसद ढूंढा, ढूंढना शुरू कर दिया। इस सफ़र में बेटा तकलीफ़ें बहुत आईं और ऐसे दौर से भी गुज़रा जब समझ में कुछ नहीं आता था कि क्या करना है। मगर अब रहनुमाई के लिए बहुत से सबक भी साथ थे। हम लोगों में बहैसियत कौम बहुत सी अखलाकी बुराइयाँ हैं जो हमारी पस्ती का सबब हैं। हम इखलाकी लिहाज से बहुत गिरे हुए लोग हैं। हम सच नहीं बोलते हैं और झूठ के बगैर हमारा कोई काम मुमकिन नहीं। ईमानदारी हमसे कोसों दूर है। अच्छी बात हम कोई सुनना नहीं चाहते और बेईमानी हम में कूट कूट कर भरी हुई है। अपने भाई की इज़्ज़त सरेआम नीलाम हम करते हैं। इससे ज़्यादा अफसोस की बात क्या होगी? हमें अमेरिका के विलियम पर तो भरोसा है कि वो हमारे साथ मुखलिस है, मगर मगर अपने साथ घर में रहने वाले भाई पर भरोसा नहीं। लोग हमारे साथ कारोबार करने से डरते हैं कि कहीं हम उन्हें लूट ना लें। और इस सब की वजह यह है कि हम अपने असल से दूर हो गए हैं। हमने अपने बच्चों की तरबियत करना छोड़ दी है और उन्हें मुकम्मल तौर पर ज़माने के हवाले कर दिया है। अब इन्होंने तो वही देना है जो उन्हें मिलेंगे। हमसे बड़ा खुद को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक कहने वाला कोई नहीं, मगर दूसरी तरफ हमसे बड़ा उनके ना मानने वाला भी कोई नहीं। एक वजह तो ये होती है कि आपको पता हो और आप जानबूझकर ना मानने मानते हो, पर अफसोस के साथ हमें कुछ पता ही नहीं है। हम कुरान पढ़ते तो हैं मगर इससे समझते नहीं हैं। हमें नहीं पता कुरान हमसे क्या कहता है। बस जलसे जलूसों और इम्तहानों में अपने मतलब की कोई हदीस और आयत पकड़ लेते और उसे बुनियाद बनाकर दूसरों पर फतवे जारी कर देते हैं। हमें पता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बेहतरीन नमूना है, मगर कैसे, ये जानने की हमने कभी ज़रूरत ही महसूस नहीं की कि कैसे हम अपनी ज़िंदगी के हर पहलू इस पर अमल पैरोकार करके कामयाबी हासिल कर सकते हैं। ना हमें बताया जाता है और ना ही हम तलाश करते हैं। हम दीन और दुनिया को हमेशा अलग रखते हैं, जबकि वो एक ही तो है। इसीलिए तो हम नमाज तो पढ़ते होंगे मगर कारोबार और ज़िंदगी में झूठ बोलते होंगे। अगर हमें इन तालीमों का कुछ हिस्सा ही मिल जाए तो हम बदल जाएं। आजकल की नस्ल बड़ी तेज़ है, ये हर चीज़ की कसौटी पर तोलने वाली नस्ल है और हम इस नस्ल का दिल बाबाए आदम बाबाए आदम के दौर के किस्से कहानियों से बहलाते हैं और समझते हैं उन्हें कुछ पता नहीं। हमने अपनी नई नस्ल को वो अच्छाई सच्चाई का इल्म, वो बड़े लोगों की कहानियाँ सुनाई ही नहीं। कितने अफसोस की बात है कि मुझे यकीन है कि मेरी इस नस्ल की हैरी पॉटर और सिंड्रेला का तो पता है, मगर अब्दुल कादिर जिलानी, शेख सादी, शिराजी जैसे हीरोज़ का न, को नहीं जानते। इसलिए तो आज का नौजवान मुतहरिक नहीं है। हम उन्हें बताते हैं, तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। तो वो हमसे सवाल करता है, कैसे? और हमें खुद नहीं पता होता कैसे। हमने उन्हें हिजरत और फ़तह के वाक़यात नहीं बताए क्योंकि हमको खुद नहीं मालूम। हम उन्हें बताते हैं कि बेटा जब कोई चीज़ ना मिले तो सब्र करो, तो वो हमसे पूछता है क्यों करूं? तो हम कहते हैं तो हम कहते बदतमीज़ी ना करो, तो वो चुप हो जाता है। काश हम उन्हें ये बताते कि कैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तल्ख से तल्ख हालात में सब्र का दामन पकड़े रखा और मुश्किलात का सामना करके इनसे नबर्द आज़मा हुए और कामयाबी हासिल की। हम उन्हें कहते हैं दूसरों को माफ़ कर दिया करो। अब उन्हें समझ नहीं आती कि जिसने मेरे साथ बुरा किया उसे मैं क्यों माफ़ करूं। मगर हम ये नहीं बताते कि कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों को माफ़ करके इनकी दिल जीत लिया करते थे। इसीलिए तो आज हमारे माशरे में अमन नहीं है, हर तरफ हमें बस इंतशार और बदअमनी ही मिलती है। बेटा, मैं आज भी सोचता हूँ कि अगर बचपन में मुझे मेरी वालिदा और उस्ताज़ा से वो सबक ना मिले होते तो शायद इस दिन भी मेरे अंदर इंसानियत सोई रहती और शायद वो इंसानियत के दर्जे से ही नीचे गिर जाता। अगर मैं इस दिन उन माँ जी को अस्पताल ना लेकर जाता और शायद मेरा वापस लौटना मुमकिन ना होता। ये उस सबक ही का नतीजा था जो मुझे बचपन में पढ़ाया गया था, जिसे मैं वक्ती तौर पर भूल गया था, जिसने मेरे अंदर अच्छाई की जंग जारी रखी और वक़्त आने पर मेरी रहनुमाई की। इसीलिए मैं अपने को बच्चों वाक़यात और कहानियों की सूरत में ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे असबाक सिखाने की कोशिश करता हूँ जो उन्हें सोचना समझना सिखाएं, जो ना सिर्फ उनकी तरबियत करें बल्कि ज़िंदगी के हर मैदान में उनकी रहनुमाई भी करें। क्योंकि मैं जानता हूँ कि मेरे ये बच्चे बहुत काबिल हैं, ये बस ज़माने की रगड़ का शिकार हैं और मुझे इन्हें इससे बचाना है। और मैं इस उम्मीद के साथ इस कालम का इख्तिताम कर रही हूँ कि काश हम सब भी इस सोच से माला माल हो जाएं। ये हमारा आज का चैप्टर मुकम्मल हुआ। कल फिर आपसे मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।